Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिना तेल में फ्राई किए हुए इंस्टेंट फटाफट क्रिस्पी स्वादिष्ट कटोरी चाट की रेसिपी। यकीन मानिए ऐसा अनोखा नया तरीका आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। 10 से 12 मिनट का समय मुश्किल से ही लगेगा और इसे इंस्टेंट जब मर्जी जब आप चाहे इसे तैयार कर सकते हैं, जो देखने में एकदम यूनिक है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। चलिए देखते हैं मैंने किस तरीके से बनाया है। तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी, पूरी वीडियो देखिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने मिक्सिंग बोल ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप के करीब बेसन। तो रेगुलर यूज़ में जो बेसन आपके पास है वही वाला बेसन लेना है और आधा कप मैंने यहाँ पर बेसन ले लिया है। इसके साथ इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर की जगह पे आप यहाँ पर चावल के आटे का यूज़ कर सकते हैं। तो दो टेबल स्पून यहाँ पर ये मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दिया और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैंने ये नमक डाल दिया है। थोड़ी सी हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे जिससे कि बहुत अच्छा कलर आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच के करीब और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैंने डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट, जिससे कि बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, टेस्ट आ जाएगा इसमें। अच्छे से मिला लेंगे और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बैटर बनाएंगे और बैटर बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो इस तरीके से पानी डालते जाना है और हमें बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। और मैं थोड़ा सा पानी और ले लेती हूँ। तो एक चौथाई कप मैंने अभी डाला है और यहाँ पर मैंने दूसरा पानी और ले लिया है और इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो टोटल यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा कम पानी यहाँ पर यूज़ हुआ है और देख सकते हैं कि जो बैटर है इस तरीके का बनके तैयार हुआ है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि बैटर बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, तो पानी थोड़ा थोड़ा ही डालें। और देखिए यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर थिक लग रहा है मुझे बैटर, तो यहाँ पर मैंने पानी मिला दिया है। तो आधा कप से थोड़ा सा कम पानी यहाँ पर लगा है और इस तरीके का बैटर बना लेना है। फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की, लेकिन बहुत ज़्यादा फ्लोइंग नहीं होनी चाहिए और थोड़ी थिक होनी चाहिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर दूसरा बोल ले लिया है, बैटर को साइड में रख दिया है और बनाएंगे यहाँ पर अब चाट का सारा मिक्सचर। तो यहाँ पर मैंने बॉयल सफ़ेद जो चने होते हैं वो ले लिए हैं, साथ में यहाँ पर बॉयल आलू लिए हैं, उसे मैंने पीसेस में कट किया। इसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें ऐड कर दिया है प्याज, साथ में यहाँ पर डाला है हरी मिर्च बारीक कट करके, टमाटर डाला है, इसके मैंने सीड्स हटा दिए थे, नमक डाल दिया, चाट मसाला डाल दिया, यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर है, आप यहाँ पर जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इमली और धनिया की चटनी। तो यहाँ पर ये चटनी मैंने बनाई थी वो इसमें डाल दिया है। तो जो आपके पास चटनी है वो इसमें डाल सकते हैं, आप चाहें तो धनिया की चटनी भी इसमें डाल सकते हैं या फिर बिना चटनी के भी बना सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मैंने ये नींबू डाल दिया है। तो यहाँ पर अच्छे से इसे मिला लेंगे। सभी चीज़ें डालने के बाद जो चटनी मैंने इसमें डाली है काफ़ी ज़्यादा तीखी है, तो ये चाट जो है तीखी अच्छी लगती है, इसलिए मैंने यहाँ पर ये तीखी वाली चटनी का यूज़ किया है। और इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अनारदाना। तो यहाँ पर ये अनारदाना भी डाल देते हैं, जिससे कि जो हमारा चाट है कभी खट्टा कभी मीठा लगेगा। मिक्सचर यहाँ पर तैयार हो गया है और ये देखिए इस तरीके का मिक्सचर तैयार हो गया है। और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो यहाँ पर जो चाट वाली कटोरी है हम बनाने वाले हैं बेसन से, वो भी बिना फ्राई किए हुए। तो किस तरीके से बनाना है वो देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ग्लास ले लिया है और इसके बाद यहाँ पर इस तरीके की मैंने एक प्लास्टिक ले ली है। आप चाहें तो दूध वाले जो पैकेट आते हैं वो ले सकते हैं। प्लास्टिक को मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इसे हम ग्लास में इस तरीके से एडजस्ट कर देंगे और इसके बाद जो हमने बेसन वाला बैटर बनाया है पूरा बैटर इसमें मैं डाल देती हूँ।
बैटर यहाँ पर मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और इसके बाद आप चाहें तो इसे दो अलग अलग पॉलीथीन में भी पैक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसे डाल दिया। डालने के बाद ऊपर से इसे अच्छे से टाइट करके लॉक कर देंगे। रबड़ लगा दिया है मैंने। और ये हमारी जो बेसन वाली जो कीप होती है बिल्कुल तैयार हो गई है। आप दूध वाला पैकेट लेते हैं तो इसी तरीके से आप उसमें रबड़ लगा के तैयार कर ले। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने ऑयल लगा दिया है अप्पम पैन में। गैस ऑन कर दिया है, बहुत ही धीमा रखा है मैंने गैस को। इसके बाद जो ऑयल है उसे हम इस तरीके से टिश्यू पेपर से अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो पूरे जो कैविटी है उसमें अच्छे से ऑयल लग जाए। और यहाँ पर जो हमने ये पैकेट बनाया तो उसे हल्का सा कट करेंगे, बिल्कुल हल्का सा मैंने कट किया है। और इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही इसकी जो हमें टोकरी बनानी है छोटी छोटी तो इस तरीके से मैं बना लेती हूँ। तो बहुत आराम से एक बार में परफेक्ट बनेगी। तो ट्राई करिएगा और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और बिना तेल के बनती है। तो पूरे अप्पम पैन में इसी तरीके से हमें छोटी छोटी सी कटोरियाँ सी बना लेनी है। यहाँ पर छोटी छोटी तो बनाएंगे, साथ में मैं बड़ी कटोरी बनाऊंगी कि कैसे बड़ी कटोरी चाट बनानी है वो भी मैं आपके साथ बताने वाली हूँ। तो इस तरीके से हमें बना लेना है। तो यहाँ पर ये पैन वाले तो हमारे तैयार हो गए हैं और बिल्कुल धीमे आंच पे से सेकना है ताकि ये जले नहीं लेकिन अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अच्छे से पक भी जाए। तो बेसन को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और देख सकते हैं कि ये सिक गए हैं और सिकने के बाद ये आराम से निकल गए हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं है पैन में। तो अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे सिकने देना है और इसके बाद हम बनाएंगे बड़ी कटोरियाँ। तो बड़ी कटोरियाँ कैसे बनानी है वो भी मैं बताऊंगी इस वीडियो में। और इसे बिल्कुल धीमा आंच पे हमें रख देना है सिकने के लिए। और बड़ी कटोरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये तड़के वाला पैन ले लिया है इस तरीके का, ये सबके पास ही होता है। और इसे मैंने गैस पे रख दिया है बहुत ही धीमा करके। तो ये पैन है बिल्कुल गर्म हो चुका है। आप चाहे तो गैस को बिल्कुल ऑन करके रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने बड़े बर्नर पे रखा है ये पैन, तो इसलिए मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ कर दिया। लेकिन जो ये पैन है गर्म हो चुका है, मैंने थोड़ा सा ऑयल इस पर लगा दिया है। लगाने के बाद हमने जैसे छोटी छोटी कटोरियाँ बनाई थी उसी तरीके से इस पैन में हम बड़ी बड़ी कटोरियाँ बना लेंगे। जस्ट तो आप देख सकते हैं जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसे ही बना लेना है। और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल का भी यूज़ करेंगे, तो ऊपर से हम थोड़ा सा साइडों में ऑयल डालेंगे, जैसे कि अगर ये कटोरी हमारी किनारों पे चिपक जाती है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो इस तरीके से मैंने बेसन से ये बड़ी सी कटोरी बना के तैयार कर ली है और इसे बहुत ही धीमे आंच पे सिकने देना है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पर मैंने ये दूसरा भी बना लिया है और तेल डालने पर किनारों पे अगर हम थोड़ा तेल डालते हैं तो बिल्कुल भी नहीं चिपकती है। तो इस तरीके से आप छोटी और बड़ी दोनों तरीके की कटोरियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये बड़ी भी हमारी कटोरी बन गई है। तो आधा कप बेसन से मैंने काफ़ी सारी कटोरियाँ बना के तैयार कर ली हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी छोटी बड़ी दोनों कटोरियाँ बन के तैयार हो गई है। तो यहाँ पर मैंने पांच बड़ी कटोरी बनाई है, साथ ही साथ यहाँ पर काफ़ी सारी मैंने छोटी कटोरियाँ भी बनाई है और अभी भी बैटर पड़ा हुआ है। तो आप आधा कप बेसन में काफ़ी सारी कटोरी चाट बनाकर आराम से तैयार कर सकते हैं और देखने में कितनी प्यारी लग रही है, कितनी क्यूट सी लग रही है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। इसके बाद जो हमने मिक्सचर बनाया है इसमें हमें रख देना है।
यहाँ पर जो हमने चाट का मिक्सचर बनाया है वो अगर तुरंत आपको खाना है तभी इसमें डालें, नहीं तो ना डालें, क्योंकि जो हमने ये बेसन वाली कटोरियाँ बनाई है वो सिल सकती हैं। तो इंस्टेंट खाने के लिए ही इसे सजाएँ, नहीं तो बिल्कुल ना सजाएँ। और इसके बाद जो हमने मिक्सचर बनाया है वो इसमें डाल देते हैं। तो जितना भी एक बार में आएगा वो हम एक कटोरी में डाल देंगे। और साथ ही साथ आप इसमें जो भी डालना चाहें और भी चीज़ें इसमें ऐड करना चाहें तो वो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ी बहुत चीज़ें ली हैं, आप इसमें काफ़ी कुछ जो आपको पसंद है चाट में वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से रख देना है और रखने के बाद इस पर हम लगाएंगे थोड़े सा हाँ, आलू भुजिया, जिससे कि और ज़्यादा टेस्टी लगेगा, साथ ही साथ देखने में भी बहुत ज़्यादा यूनिक सा लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सभी को फिल कर लिया है और बहुत ज़्यादा क्यूट सी लग रही है ये सारी हमारी कटोरी चाट। और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, साथ ही साथ ही कम तेल से बना हुआ तो काफ़ी हेल्दी भी है। ये मैंने आलू भुजिया भी लगा लिया। इसी तरीके से हम छोटी वाली कटोरियों को भी स्टफ़ कर लेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये कटोरी चाट की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, एक बार में परफेक्ट बनती है और एक बार में जो भी देखेगा इसे जब आप इसे सर्व करेंगे तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगी। तो ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। और यहाँ पर मैंने छोटी वाली कटोरियाँ भी मिक्सर से स्टफ़ कर ली हैं और इसके ऊपर मैं लगा देती हूँ ये आलू भुजिया। और कोई भी नमकीन यहाँ पर आप लगा सकते हैं या फिर इसके बिना भी बना सकते हैं। और मैं दिखाती हूँ कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी बने हैं। और ये देख सकते हैं हमारा जो कटोरी चाट है छोटा सा, और देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। तो इस तरीके से ये जो हमने कटोरियाँ बनाई है इसे भी आप थोड़ा सा क्रश करके इन चाट के ऊपर डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये कटोरी चाट बनाइए और इन्जॉय कीजिए। साथ ही साथ फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए रेसिपी, ताकि वो लोग भी ट्राई कर सके। और मेरे साथ कमेंट करके भी शेयर कीजिए कि रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.